जैसे रादी जी, विलकम टू रंगेश्टो, अल्ली वन डियल एस्टोलोजी एंड पामिश्टी चैनल और एंटायर यूटूब आज हम बात करने जा रहे हैं राहू के इस छेतर के बारे में इस छेतर आपके लिए काफी महुत पूर्ण होता है क्योंकि यह जितने ही बहतर इस्थिति में होता है आपके जियों में उतने ही बहतर फलाफल देने का करे करता है कैसे जाने इसके बारे में इसकी रूप रेखा किस परकार से होनी चाहिए सबसे पर्ले आप समझ लिए कि आपके हाथेली में सारे प्रवस्चतर मौझूद होते हैं सारे मुखिरे खाएं मौझूद होती हैं और जो भी अच्छे बूरे सिंबल्स होते हैं सब मौझूद होते हैं उनकी परिस्तेती कैप पड़िएंगी आपके जियों में उतार चरहो जैसी चीज़ें आते हैं दोनों आथेली को देखकर इनके बारे में आप काफी बहतर तरीके से जान सकते हैं सुचम बिसलेशन के आधार पर आज हम बात कर रहे हैं राहू के इस शेतर की जो की बिल्कुल मद्य का शेतर कवर करके यहां पर विराजमान होते हैं इस शेतर जिस्पी वेक्ति का जितना ज़्यादा दबा हुआ हो यानि कि अंदर की तरफ धसा हुआ हो एक बहतर इस्थिति को दिखाने का कारे करता है इसका रिजन क्या है क्योंकि जो भी मुख्य गरह है इसके आसपास मौजूद है चारो तरफ से इसे घिरे हुए है और जितनी ज़्यादा यहां की गहराई होती है समायोजन उतना ज़्यादा बेहतरीन तरीके से सारे गर्वों का यहां पर हो पाता है आप गौर करते होंगे कि जब भी आप बगवान को तिलक करते हैं या खुद भी तिलक लगाते हैं अभी सेक करते हैं तो इस छेतर में ही आप चंदन का लेप करते हैं या जो भी सुखकार होता है यहां से उसे सक्ति की प्राप्ति होती है तो इस च्छत्र जितना ज्यादा इस ट्रॉंग होता है उतना ज्यादा बेहतर तरीके से आपकी जिंदी की आगे की तरह बढ़ती है और जीवन में सफलता उत्साह के स्थिति आपके साथ बनी रहती है इसके अलावा राहू एक ऐसा रहसमय प्रवच्छत्र है और एक रहस है जो कि आपके जिवन को किस तरीके से कब परिवर्तित कर देगा अपनी बुरी से बुरी दसा में भी किस तरीके से आपके जिवन में बेहतर से बेहतर फल देने का कारे करेगा एक कहना मुस्किल हो जाता है बिल्कुल एक ओंट की तरह है कि वो किस करवट बैठेगा एक पता लगा लेना कई देफ़े आपके लिए एकदम टेडी खीर सावित होती चली जाती है यह कहने को चाया करा है लेकिन इसका प्रभाव चाया के रूप में ही इतना परवल होता है कि जो मुख्य करा है उनकी कारे सकती जो है और कारे करने की जो चमता है उसे सिसिल कर देने का कारे करता है यहां से कुछ जो भी आपके मुख्य जो भी लाइन्स है जो भी रेखाएं है उनका पत है यानि कि उनका सिल्क रूट है यहीं से होके गुजरेंगे तो उस सब पर रावु का परवाव उसी त मस्तिस्क रेखा कि इस छेत्र में जैसे ही पर्वेश्ट करती है मस्तिस्क रेखा उसके बाद अगर हो किसी प्रकार से लाहरदार हो गई याकि कि उपर या नीचे की तरब जूनना शुरू हो गई हैं, दो से तीन डे खाओं में विभक्त होनी शुरू हो गई हैं, तो आपके केरियर में रुकावट और आपके जीवन में कुछ न कुछ अर्चनों को पैदा करने का काम शुरू करना आरंब कर देगी, इसके अलाबा अग एक खास प्रकार की मासिकता में अपनी जीवन को आगे बढ़ानी की चेस्टा करेंगे, जो कि लिगल नहीं होगा, जो कि एक तरीके से समाजिक रूप से जिससे सही नहीं माना जा सकता है, वैसी प्रिष्थिति की तरब आपका जुखाव बढ़ाना है शुरू कर देगा, इसके अलावा इसके अगर दो से ज्यदा साखाय हो जाएंगे तो इसके अनुरूप, इसके बहुँप सारे वीडियो जे हैं हमारे चैनल पर, आपके जीवन में इसके परभाओ दिखने शुरू हो जाएंगे, कि जब दो मुख्य होती है, तो कि आपके जीवन पर पर वह होता है इसके अलावाज़ नीचे से आपकी भागी रेखा आगे की तरफ जाती होती है और इस चेतर में अगर कहीं से भी खंडित हो जाती है तो इस चेतर को किसी भी प्रकार से कहीं से भी किसी वर्ग नहीं यानि कि एसक्वायड ने कवर कर लिया है तो इसके जो दुस्परभाव हैं वो कम से कम हो जाएंगे और इसके जो सुपरभाव है वो आपके जीवन की तरफ बढ़ना शुरू कर देंगे लेकिन अगर ऐसी परिस्थिती नहीं होती है तो राहू के बरों से उहां पर आपकी ज नाजुक मोर पर काम में आती है अगर इनके परिस्तिती आपके लिए अची है क्योंकि इनकी पकर इस श्टर पर बहुत ही बहितरीन होती है उपर करें तो सब से चली paranoid होती है राहू के इस श्टर में nao अगर आभू यहाँ पर कम्जौर हो जाता है तो यह अपने तरीके से आपको जिन्दिकी के सारे सुख दे देंगे लेकिन सुर्ख कितना भी बलान यहाँ पर हो और आभू अगर यहाँ पो बलसाली हो जाएगा तो यह उसकी सख्थी को एक दम चुस लेगा जैसे जोंक पानी की खोज में घूम रहे होंगे इसके अलावा सनी का जो इच्छितन है इनके साथ इनकी मित्रता की इस्तिती बनी होती है और कहीं ने कहीं एक स्वामी के जैसे इनकी यहां पर मानसमान राहू करता है तो ऐसी प्रिस्तिती में क्या है कि सनी अगर आपके लिए यहां पर बलवान है तो यह और लेडी सिसील हो जाएगा और यह जब सिसील हो जाएगा तो अगर सुर्य अच्छा है तो इसका ही प्रभावाना शुरू हो जाएगा बुद का भी प्रभावाना शुरू हो जाएगा गुरू के अगर बात करें हथेली के अपडिंग अगर देख रहा है तो गुरू इन सबसे थोरे से अलग है और उदासिंता का भाव यहां पे राहू का इनकी तरफ से रहता है तो इस पे ज़्यादा प्रवाव आपके जियोन में देखने को मिलेगा नहीं लेकिन आप प्रोख चुरूप से एक कुछ ना कुछ ब्योधान पैदा करते होते हैं सामने सामने कोई एक दुसरे से मिलता नहीं लेकिन पीट पीछे यह अर्चने पैदा करने में अगर मौका मिलता है तो कोई ऐसा नहीं है कि छोड़ देते हैं वैसे अर्चने पैदा करते हैं, तो कुछ परसानिया आपको आ जाएंगी, कैसे, लेकिन जो परसानिया आएंगी नो secondary आएंगी, यानि कि primary नहीं होगी, जैसे समझ लो कि मुखे काम है क्या job लगना, job लग जाएगी, वहाँ पे काम करने में परसानिय होनी शुरू हो जाएग तो इस secondary रूप से अपना परवाव यहां पर दिखाना शुरू कर देते हैं, अब यहां पर सारे गर्वो छत्रों की स्थिति अच्छी रहेगी, जैसे मंगल यहां पर अच्छा है, महलो सैटरन की स्थिति अच्छी है, यहां से आपके वीनस से लेके मून तक की situation अच्छी ह तो क्या होगा, सुब करतर ही योग कर निर्वाने आपर हो जाएगा, और जब ऐसा होगा, तो यह जो भी है न, सिसील भी है न, और कमजोर भी यह प्रवच्छेतर है, आपके जिएगा यह रहे खाएं, यहां पर कमजोर भी है न, तो भी यह बहुत ही जादा तिब्रिकती स उसके भी सुब परभाव ही आपकी तरफ बढ़ने शुरू कर देंगे, तो यह सब यहां पर लाव हो जाता है, इसके लावा जितनी गहराई रहेगी, आर्थिक तोर पे आप उसी परकार से 29 जिवन में करेंगे, और आपका एक दबदबा लोगों के बीच भी अच्छा खा लेकिन अगर उस समय आपनी सावधानी के साथ कदम नहीं बढ़ा है, तो कहीं देफ़े आपके लिए लर्खराने के मौके बन जाते हैं, तो जब भी ऐसी कुछ चीज़े हो तो इससे तोर पे आपको सुच मिसलेशन में जाना चाहिए, और उसको बहुत पाम एनलिसिस करके और इन चीज़ों को डिकलियर आप कर सकते हैं कि चीज़े किस तरीके से आपको आगे की तरह पढ़ना चाहिए और क्या आपके लिए सही रहेगा, इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे सिंबल्स भी बनते हैं, उसे भी देखना आपके लिए आवाशक है, जैसे कि आपकी जीवन रेखा से बिल्कुल लग के यहाँ पे ट्राइडेंट के स्थितिय आपके लिए बनेगी ट्रैंगल के स्थितिय बनेगी यह सारी स्थितिया सुभ है, क्योंकि जीवन में नए मौके जीवन को सक्ति परदान करने का कारी करते हैं, मस्तिस्क रेखा के ऊपर भी जब आपके जोली में, आप उस समय, जैसे कई दफे आपने देखा होगा, कि आपके जीवन में ऐसे मौके आते हैं, कि आपके पास यह उपर्चिनिटी है, कि आप एक करना चाहते हो, उस समय आप वहाँ पर जाते हैं, यह उपर्चिनिटी जो होती है, जो कि आपके पास आती है आपके पक्ष में होती है लेकिन कई देफे आपको उतना confidence नहीं मिल पाता कि हम इन चीजों को कर सकते हैं इसके लिए जो आपके अगनी तक तो गरह है यह जिम्मेदार होते हैं आपका संजिम्मेदार होता है अगर कहीं से भी weakness को प्राप्त हो चुका है कहीं से भी weak है तो situation भी क्या होगा आप अच्छे opportunity को miss कर देंगे बोलेंगे कि नहीं नहीं इसमें जाना अच्छा नहीं रहेगा यह में लिए problem create करने वाला है तो यह सब जो चीजे होते हैं यह अच्छे मौके होते हैं जो बार-बार जैसे कि आप candy crust खेलते होंगे यह बहुत सारे mobile के application तो विच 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 एक अच्छा point लेने वाला कुछ आता है ना उसी तरीके से इसमें क्या होता है कि यह सब point वाल पन रही है मेरी बाते बहुत उल्जहा रही होंगी आपको लेकिन जिंदिक को सुल जाना है ना तो बड़ी उल्जी उल्जी चीजों में ही घुशना पड़ेगा आपको तभी जाके सुल्जी चीजे निकलेंगे नितो जिंदिकी भर सो कॉल्ड लॉट्स ओफ एस्टोलोजर है यूट्वर सो कॉल्ड एस्टोलोजर बेसिकली यूट्यूबर्स फेक कुछ नहीं जान पाओ है कभी ठीक है तो समझो जो ऐसी चीजे जब भी मिले न अच्छे-च्छे सिंबल है लेकिन काम नहीं करें नहीं यह आपकी opportunity को दरसाते हैं जो कि उस कालखंड में आपको मिलते हैं लेकिन आपका confidence आप कहीं ने कहीं उतना believe नहीं कर पाते हैं और उसका नतिज़ा क्या होता है कि ओमोके आपसे चुक जाते हैं और बाद में आपको पता चलता है कि नहीं लरका बढ़ा बढ़िया था लरक कि हमारी कहां जा रही है हमारी लिए क्या सही है क्या सही नहीं है आप सब कुछ नहीं सोच सकते हैं जैसे मालो आप computer specialist हो ठीक है मैं नहीं हूँ तो आप जितनी बार किया से मुझे हो चीज़े बता सकते हैं उसके बारे में मैं आपको नहीं बता सकता हूँ आप उतना आप नहीं जान सकते, आपको उतना ग्यात नहीं होगा, तो जो जहां का यह हो, समन्वे होना चाहिए, ताकि सब की सही तरीके से सब को उसके बारे पता होता रहें, उनकी जिंदी के आगे की तरह बढ़ते रहें, और ज़्यादा से ज़्यादा सफलता आपको प्राप्त होती रहे तो इस तरीके से आपको इसका लाफ जियोन में मिल जाता है, और इसके समन्द में आप जान पाते हैं, इसका लाबा बहुत सारी यहां से देखा आप देखेंगे, छोटी-छोटी महीन महीन देखा है आगे की तरह बढ़ रही हैं, बीच में टूट रही हैं, हट रही हैं, इस सब मांसिक बदलाओं को दर्साने का कारिकरती हैं, जैसे मौसम बदलता हैं वैसे ही आपकी मांसिकता बदलती होती है, सुभाव बदलता होता है, स्वास्त समंदी समस्याओं को दिखाती हैं, इसके लाबा वेपार में आपके कारी छेत्र में जो बार बार चेंजिंग ह रही है जो चीजे नित्तें बदल रही हैं के तर आप काफी कुछ जान सकते हैं जिंदी के बारे में वैसे बहुत सारे चुपे हुए राज हो जो कि बिल्दक्ल आपकी जिंदगी के पण्मों को खोल के रचे क्या कुछ नहीं है इसमें इस वीडियो के दौर आपने काफी कुछ जाना आगे भी ऐसी कुछ वीडियो राओ के शत्र पढ़ाएंगे जिससे आप कुछ और भी इन चीजों के बारे में बेहतर जान सकें मिलते हैं फिर तब तक के लिए इस जैसे रादे